हेलो फ्रेंड्स तो एक बार फिर से स्वागत है हमारे और आपके प्यारे से इस यूट्यूब चैनल आओ मिलकर पढ़ें। तो फ्रेंड्स, पिछली वीडियो में हम लोग बुक में कैसे सिलेबस था उस बारे में देखे थे। आज क्वेश्चन पेपर में देखेंगे कैसे आता है और क्या होता है। तो जैसे आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, ये 2020 का क्वेश्चन पेपर आया हुआ है। इसमें आपको था, आपको आगे हम दिखाते हैं क्या क्या पूछा जाता है और कैसे आता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आपका क्वेश्चन पेपर इंग्लिश का दो भागों में विभक्त होता है, सेक्शन ए और सेक्शन बी में। तो सेक्शन ए में सबसे पहले प्रोज से क्वेश्चन आते हैं। तो प्रोज में जैसा एक आपको स्टेंजा दे दिया जाता है, एक पूरा प्रोज का एक छोटा सा टुकड़ा निकाल के रख दिया जाता है और इससे आपको क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। इससे क्वेश्चन देख लीजिए, आपको दो इस बार पूछे गए थे। ये था प्रोज में। उसके बाद आगे देखते हैं इसमें प्रोज से क्वेश्चन का और और कितने आते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, दू, दूसरे को दूसरे नंबर क्वेश्चन पे आपको दो क्वेश्चन दिए जाते हैं, जिनमें से आपको एक हल करना होता है और ये साठ वर्ड में लिखना होता है। ये भी प्रोज से ही क्वेश्चन आया हो, आता है। उसके बाद तीसरे नंबर क्वेश्चन जो आपका पूछा जाता है, वो भी प्रोज से ही पूछा जाता है। सिर्फ़ छह लेसन से ही आपको सोलह मार्क्स दे दिए जाते हैं। तो तीसरा नंबर जो क्वेश्चन है, इससे आपको, इसमें आपको तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उससे पच्चीस वर्ड में ही लिखना होता है, ट्वेंटी फाइव वर्ड। तो इसके बाद इसमें देखिए आपको तीन क्वेश्चन में से दो को हल करना होता है, जिसमें आपको दो दो नंबर के दोनों, अगर आप दो को दे देते हैं उत्तर तो आपको दो दो नंबर मिल जाते हैं। तो फ्रेंड्स, इसमें बहुत से बच्चे कैसे गलती करते हैं इस बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। इसमें क्या होता है कि जैसे आप पढ़े हैं और आपको तीनों उत्तर आ रहा है, तो आपने क्या किया कि तीनों का उत्तर दे दिया, लेकिन ये गलत होता है फ्रेंड्स। आपको जो सबसे बेस्ट आ रहा होता है उन्हीं दो को लिखना हो, लिखना चाहिए। अन्यथा जैसे आपको पहला आंसर अच्छे से नहीं आ रहा, फिर भी आपने उसका उत्तर लिख दिया, तो आपकी जब कॉपी चेक होगी तो ऊपर के सिर्फ दो को देख करके उसी का नंबर दिया जाता है, तीसरे में आपको कुछ नहीं मिलने वाला है। यह नहीं होता है कि ये गलत हो जाएगा तो इसमें मिल जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होता है। आपको सिर्फ ऊपर के दो नंबर ही, दो क्वेश्चन हल करने पर ही नंबर मिलते हैं। उसके बाद चौथा नंबर जो आपका क्वेश्चन आता है, ये भी प्रोज से पूछा जाएगा। इसमें आप देख रहे हैं match the word, match the word आता है, चार मैच आप मैच द वर्ड आते हैं। इसमें आपको चारों अगर आप सही सही मैच करा लेते हैं तो आपको एक एक नंबर चारों में से प्राप्त हो जाते हैं। इस प्रकार प्रोज में आपको 16 नंबर प्राप्त होते हैं। अब बात करते हैं पोएट्री, जो पांचवा नंबर क्वेश्चन से स्टार्ट होता है। तो पांचवें नंबर से जैसा कि आपको बताएँ कि पोएट्री स्टार्ट हो जाती है। पोएट्री आपके सिलेबस में सात मार्क्स की आती है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, तो पहला पोएट्री में जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो आपका छोटा सा एक स्टेंजा दे दिया जाता है।
तो इस बार जैसा आया था कि not gold but only man can make a people great and strong man who for truth और honour sake stand fast and suffer long जैसा आपको आप लोग देख पा रहे हैं, ये चौथे पार्ट से द नेशन बिल्डर से लिया गया है। अगर आप लोगों ने अभी तक फ्रेंड्स पोट्री नहीं पढ़ी है तो आपको आओ मिलकर पढ़ें, यानी कि अपने चैनल पे चारों पोट्री पढ़ा दी गई है, आप जाके वहाँ से पढ़ सकते हैं और इनका आराम से उत्तर दे सकते हैं। तो आगे देखते हैं तो पोट्री पोट्री में से सिर्फ़ दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। दो क्वेश्चन कैसे कैसे क्वेश्चन आते हैं इस बारे में थोड़ा सा जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन जैसे कि लेखक का नाम पूछ लेता है और पाठ का नाम पूछ लेता है, ये क्वेश्चन अक्सर पूछ लिया जाता है। तो इससे आप जब भी पोट्री पढ़ें तो लेखक और पाठ का नाम याद करते चलें। और एक क्वेश्चन राइमिंग वर्ड वाला आता है। राइमिंग वर्ड का होता है मिलते जुलते शब्द। इसमें देखे जैसे पूछा गया था कि ना, इसे पढ़ के पता करते हैं कि इसमें राइमिंग वर्ड कौन आया है। Not gold but only man can make a people great and strong, man who for truth and honour sake stand fast and suffer long. तो इसमें स्ट्रॉन्ग और लॉन्ग मिल रहे हैं एक दूसरे से, मेक सेक मिल रहे हैं एक दूसरे, जैसे राम और श्याम होता है ना वैसे ही होता है राइमिंग वर्ड, जैसे मेक सेक स्ट्रॉन्ग लॉन्ग। तो ये इसको भी याद रखना क्योंकि अब राइमिंग वर्ड भी पूछ लिया जाता है। लास्ट के जो शब्द मिलते जुलते होते हैं जैसे मेक सेक स्ट्रॉन्ग लॉन्ग, तो ये भी अब आपके सिलेबस में क्वेश्चन इस टाइप के भी पूछ लिए जाते हैं। उसके बाद एक question who make a nation great, तो एक इसी पोट्री जो आपको दी रहती है, अगर आप इसको अच्छे से पढ़े हैं तो इसी से एक आंसर आपको पूछा जाता है जो दो मार्क्स का आता है। उसके बाद छठवां नंबर जो क्वेश्चन आता है उसमें या तो आपको सेंट्रल आइडिया लिखना होता है या फोर लाइन की पोयम लिखनी होती है। तो पोयम बेस्ट होती है, ज़्यादातर बच्चे पोयम लिखते हैं और आसानी से तीन सॉरी तीन मार्क्स पा लेते हैं। तो इस प्रकार पोट्री से सात नंबर आता है। सिर्फ पांचवा और छठवां क्वेश्चन याद रखना, पांचवा और छठ छठवां क्वेश्चन जो आपका सिलेबस में क्वेश्चन पेपर में आएगा वो पांचवें और छठवें पे पोट्री होगा, बाकी एक से चार तक चार तक में आपको प्रोज से पूछा जाता है। उसके बाद सातवें नंबर से आपका आपके सिलेबस में जो मतलब क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन आता है वो अब सप्लीमेंट्री रीडर से आता है। तो सातवें नंबर से जो आता है सप्लीमेंट्री रीडर से, जैसे कि पहले बता चुके हैं, बारह मार्क्स का आता है। तो उसमें सबसे पहले आपको दो दो नंबर के तीन क्वेश्चन दिए जाते हैं, जिनमें से आपको सिर्फ दो को हल करना होता है, जो दो दो नंबर के होते हैं। आगे देखते हैं इसमें और कैसे किस टाइप के क्वेश्चन आते ये देखिए फ्रेंड्स, तो वो इसके बाद point out true and false in the following statement. तो इसमें से सही गलत के निशान आपको लगाना होता है। अगर आपने सप्लीमेंट्री रीडर सिर्फ तीन चैप्टर है, अगर आपने तीनों चैप्टर अच्छे से रीड किया हुआ है तो इससे आप बिल्कुल आसानी से हल कर सकते हैं। तो इससे तीन चा, चार आते हैं, एक एक नंबर का होता है। अगर आप एक भी गलत कर देते हैं तो इसमें आपको हंड्रेड परसेंट नंबर कटना होता है, इसमें आप कुछ बना नहीं सकते हैं, सिर्फ ट्रू फॉल्स लिखना होता है। तो इससे आप एकदम सोच विचार के ही क्वेश्चन पेपर पे ट्रू या फॉल्स लगाइएगा। उसके बाद नौवां नंबर क्वेश्चन आता है, देखिए फ्रेंड्स, इसमें आपको ऑब्जेक्टिव टाइप आते हैं। ऑब्जेक्टिव टाइप जैसे कि एक आपको दे दिया जाएगा, चार में से एक सही होगा, ये नौवां नंबर आपको आएगा और चार क्वेश्चन इससे पूछे जाते हैं और चारों एक एक नंबर के होते हैं।
ये देखिए फ्रेंड्स, सब ऑब्जेक्टिव टाइप के आपके सामने क्वेश्चन पेपर है, देख लीजिए आ कैसे आए हैं और कैसे आने वाले प्रीवियस एग्जाम में आएँगे। अब आगे देखते हैं किस टाइप के। अब नौ तक तो आपका सेक्शन ए होता है, लेकिन दस से जो स्टार्ट हो जाता है वो सेक्शन बी स्टार्ट हो जाता है। ये देखिए फ्रेंड्स, सेक्शन बी जो है दसवें क्वेश्चन से आपको स्टार्ट होगा, याद रखिएगा। इसमें आपको कैसे किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं इस बारे में बताते हैं। तो इसमें दसवें में चार क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिसमें से आपको पहला करेक्ट फ्रेम a correct sentence by recording of the sentence. एक आपको कहीं पे सब्जेक्ट होगा, कहीं पे ऑब्जेक्ट होगा, कोई क्रम से लिखा नहीं होगा, उसको एक क्रम से लिखना होता है, दो नंबर का आता है। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन जो आता है इसमें आपको डायरेक्ट इनडायरेक्ट आता पूछ लिया जाता है। तीसरा जो आता है पैसिव वॉइस होता है। और चौथा जो आता है use of the correct from the verb, उसमें आपको करेक्ट वर्ब भरना होता है। जैसे एक, एक दो दे, एक दे दिया जाता है, उसमें आपको जैसे इसमें मेक आया था मेक्ड होगा, मेकिंग होगा, क्या होगा, इससे आप पढ़ के पता लगा सकते हैं। उसके बाद जो ग्यारहवां नंबर क्वेश्चन आता है उसमें भी ऐसा होता है। उसमें ग्यारह नंबर जैसे देख लीजिए I am proud at of an, यानी प्रीपोजिशन पहला क्वेश्चन पूछा जाता है, इसमें भी चार पूछे जाते हैं। आगे देखते हैं फ्रेंड, इसके बाद पूछ लिया जाता है complete of the following sentence, can you tell me where, तो इस प्रकार आया था। तो इसमें आपको आगे वाला छोटा सा वाक्य उसी पीछे वाले वाक्य से मिलता हुआ छोटा सा सेंटेंस आगे भी एक बनाना होता है, सिंपल होता है। उसके बाद आपकी स्पेलिंग टेस्ट पूछ ली जाती है, एक नंबर की आती है, दो पूछी जाती है आधे आधे मार्क्स की। उसके बाद एक आपको चौथे नंबर यानी डी पे पंचुएशन पूछ लिया जाता है। पंचुएशन होता है ज्यादातर आपका डायरेक्ट इनडायरेक्ट आता है, कहाँ पे कॉमा लगेगा, कहाँ पे फुल स्टॉप, कहाँ पे एक्सक्लेमेशन मार्क्स लगेगा, ठीक है। उसके बाद आपका बारहवें नंबर क्वेश्चन पे आपका पूछ लिया जाता है कि ट्रांसलेट, यानी हिंदी से आपको इंग्लिश में ट्रांसलेट करना होता है, चार नंबर का पूछ लिया जाता है। तो इसको आप जब भी करिए तो बहुत ही सोच समझ कर और अच्छे से करें, क्योंकि इससे भी आपके मार्क्स जो हैं कट जाते हैं। अगर आप गलती करते हैं तो तुरंत मार्क्स कट जाते हैं। आगे देखते हैं फ्रेंड्स, जो आपका तेरहवां नंबर क्वेश्चन आएगा वो एप्लीकेशन पूछा जाता है और उसमें दो आते हैं, या तो आप एप्लीकेशन लिखिए या नीचे वाला लेटर होता है। तो एप्लीकेशन उसमें दिया होगा कि आपको प्रिंसिपल पे लिखना है या बैंक में लिखना है या कहाँ लिखना है, वो दिए होते हैं और किस बारे में लिखना है। अगर आपको लेटर लिखना है तो आपको किसमें मम्मी पापा को लिखना है कि फ्रेंड को लिखना है, किसको लिखना है, वो भी आपको दिया होता है। तो चार नंबर का आता है, ये बहुत ही सिंपल होता है, आप अच्छे से तैयारी करिए। उसके बाद चौदह नंबर की क्वेश्चन की बात करें तो चौदह नंबर में आपको कंपोजिशन ऑफ द, मतलब एक छोटा सा आपको निबंध लिखना होता है, ऐसे यानी कि जैसे आया था इंडियन फार्मर में, तो इसमें क्या खास होता है कि जो टॉपिकें आपको दी हो, दी हुई होती हैं, जैसे पांच छह टॉपिकें Indian nation sorry an Indian farmer में दी गई हैं, तो इन सब टॉपिकों को आपको हेडिंग बना करके इनके बारे में दो लाइन तीन लाइन जितना आपको आता है उतना आपको लिखना होता है। तो ये भी सिंपल होता है फ्रेंड्स, क्योंकि इसमें टॉपिकें दी हुई होती हैं। आगे देखते हैं फ्रेंड्स, ये देखिए फ्रेंड्स, तो इस बार ऐसे पूछे गए थे ए टी ट्वेंटी क्रिकेट मैच में योर क्लास टीचर में। सारे सिंपल आते हैं, क्योंकि इसमें टॉपिक दी हुई होती है कि इस टॉपिक पे आपको लिखना होता है, तो आप बढ़िया से तैयारी करिए। उसके बाद आप देख लीजिए ये पंद्रहवें नंबर क्वेश्चन पे आपको एक छोटा सा पैसेज दे दिया जाता है जो आपने अभी तक नहीं पढ़ा होता है, उसको आपको कम से कम दो या तीन बार आपको पढ़ना पड़ता है, जिससे आपको उस, उसको अच्छे से आसानी से हल कर सकें। उसमें आपको दो क्वेश्चन दिए होंगे, जिन ती, सॉरी तीन क्वेश्चन दिए होंगे और दो करना होगा, तीन तीन नंबर का आता है। बहुत सिंपल होता है फ्रेंड्स। तो ये देखिए इस प्रकार आपका पूरा हमने पेपर क्वेश्चन पेपर डिस्कशन कर ली है, कैसे क्वेश्चन आता है, कैसे क्या करना होता है। तो अगर फ्रेंड्स आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें और शेयर करना ना भूलें। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर और पढ़ते रहिएगा।